धनतेरस भारत में मनाए जाने वाले प्रमुख त्योहारों में से एक है। ये त्योहार दीपावली के पाँच दिवसीय उत्सव की शुरुआत के रूप में मनाया जाता है और हिंदू पंचांग के अनुसार कार्तिक मास की त्रयोदशी तिथि को मनाया जाता है। इसे धन त्रयोदशी के नाम से भी जाना जाता है। धनतेरस का पर्व मुख्य रूप से धन और समृद्धि से जुड़ा हुआ है, इसलिए इस दिन लोग नए बर्तन, सोना चांदी, आभूषण और अन्य कीमती वस्तुएँ खरीदने की परंपरा निभाते हैं। धनतेरस का महत्व। धनतेरस का धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व बहुत गहरा है। इसे मुख्य रूप से धन के देवता भगवान कुबेर और आरोग्य के देवता भगवान धन्वंतरी की पूजा से जोड़ा जाता है। पौराणिक मान्यता है कि समुद्र मंथन के दौरान इसी दिन भगवान धन्वंतरी अमृत कलश के साथ प्रकट हुए थे। भगवान धन्वंतरी चिकित्सा के देवता माने जाते हैं, इसलिए इस दिन स्वास्थ्य और दीर्घायु के लिए उनकी विशेष पूजा की जाती है। धनतेरस का एक और महत्वपूर्ण पहलू यह है कि इसे आर्थिक समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। लोग इस दिन सोना, चांदी और अन्य धातुओं के साथ साथ नए सामानों की खरीदारी करते हैं, ताकि उनके घर में समृद्धि और सौभाग्य का आगमन हो। यह विश्वास किया जाता है कि इस दिन खरीदी गई वस्तुएँ घर में सकारात्मक ऊर्जा और शुभता का संचार करती हैं। धनतेरस की परंपराएँ। धनतेरस के दिन लोग अपने घरों को अच्छे से साफ सफाई करते हैं और रंगोली से सजाते हैं। इस दिन नए बर्तन और आभूषण खरीदना शुभ माना जाता है, क्योंकि यह समृद्धि और शुभता का प्रतीक होता है। इसके अलावा लोग शाम को दीप जलाते हैं और भगवान कुबेर और धन्वंतरी की पूजा करते हैं। इस दिन विशेष रूप से यमदीपदान की भी परंपरा है, जिसमें यमराज को दीप जलाकर दक्षिण दिशा में रखा जाता है, ताकि अकाल मृत्यु और बुराई से रक्षा हो सके। धनतेरस के अवसर पर व्यापारियों के लिए भी ये दिन विशेष होता है। व्यापारी अपने नए खातों की शुरुआत करते हैं और अच्छे व्यापार की कामना करते हैं। धनतेरस और आधुनिक युग। आधुनिक युग में भी धनतेरस की परंपराएं कायम हैं, लेकिन इसके साथ ही कुछ नए बदलाव भी देखे जा सकते हैं। आजकल लोग सिर्फ सोना चांदी ही नहीं, बल्कि इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, गाड़ियां और अन्य आधुनिक वस्तुएं भी खरीदते हैं। ई कॉमर्स वेबसाइट्स पर इस दिन विशेष छूट और ऑफर दिए जाते हैं, जिससे लोग बड़ी मात्रा में खरीदारी करते हैं। निष्कर्ष। धनतेरस एक ऐसा पर्व है जो हमें धन, स्वास्थ्य और समृद्धि का महत्व समझाता है। यह न केवल आर्थिक उन्नति का प्रतीक है, बल्कि धार्मिक और सांस्कृतिक दृष्टिकोण से भी बेहद महत्वपूर्ण है। धनतेरस का त्यौहार सकारात्मकता और आशा का संदेश देता है और इसे सही तरीके से मनाने से व्यक्ति के जीवन में सुख, समृद्धि और स्वास्थ्य की वृद्धि होती है।